Welcome parents. दोस्तों, कई बार आपकी तरफ से सवाल आता है, पेरेंट्स की तरफ से पूछा जाता है कि ऐसी दवाई बता दीजिए जिससे बच्चे के दांत फटाफट से आ जाएं, जल्दी निकल जाएं, आसानी से निकल जाएं। दोनों चीज़ें अलग हैं, आसानी से और जल्दी। बहुत जल्दी रहती है कि क्यों? क्योंकि ऐसे लगता है कि सामने वाले बच्चे के आ गए हैं, बगल वाला जो पड़ोसी है उसके बच्चे के दांत आ गए हैं, बहुत कंपैरिजन बहुत किया जाता है। तो देखिए, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा कि बच्चे के दांत निकलने के लिए, जल्दी निकलने के लिए ऐसी कोई दवाई नहीं आती है। बच्चे का दांत निकलना जो रहता है ये उसके नॉर्मल डेवलपमेंट का एक पार्ट है। तो इसलिए प्लीज़ मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि ऐसी कोई दवाई आती नहीं, इसे अपने दिमाग से निकालें। विटामिन डी बच्चे को दिया जाता है, वो एक अलग बात है, वो सभी बच्चे को दिया जाता है एक साल तक के लिए। फिर दो सवाल जो बहुत आपकी तरफ से पूछे गए हैं, एक कि हमारा बच्चा जो है वो चबाता नहीं है खाने को, और दूसरा कि मेरा बच्चा खाने को मुंह में रख करके बैठ जाता है, वो चबाता नहीं है। इससे रिलेटेड तो मैंने अभी कम्युनिटी पे आपको पोस्ट किया था दो दिन पहले ही कि क्या आप इस समस्या से जूझे हुए हैं या अभी जूझ रहे हैं, या आपका बच्चा जो है चबाता नहीं है खाने को। तो देखिए, उसके बहुत से आपके पास में जो रिप्लाई आए हैं उसमें एक आकांक्षा श्रीवास्तव जी का आया है। इन्होंने कहा है कि sometimes when we feed my son, जो कि पंद्रह महीने का है, when we feed my son parathas he just stores food in his mouth for hours. Paratha खिला रहे हैं, पंद्रह महीने का बच्चा है और वो मुंह के अंदर रख करके बैठ गया है। और फिर उसके बाद बहुत से जो हैं सोमो है, इनका मैसेज है, दीपिका जी का है, सोनाली माथुर जी का है, इन सब का ये कहना है कि इनका बच्चा जो है वो खाने को खिलाते हैं तो वो मैश नहीं कर, वो उसको चबाता नहीं है, च्यू नहीं करता, उसको मैश्ड, वेल मैश्ड फॉर्म या प्यूरी जो आज तक खिलाई गई है वो ही खाना पसंद है उसको। तो ये दो सवाल हैं। इसमें पहला सवाल, बच्चा मुंह में रख करके बैठ रहा है। मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ। कई बार जैसे मैं खाना खा रहा हूँ और मैंने दाल मेरे मुंह में ले रखी है, दाल चावल खा रहा हूँ सपोज कीजिए, और <clears throat> अचानक से मुझे ऐसे लगता है कि कुछ कंकर आ गया। आप लोगों ने भी एक्सपीरियंस किया होगा, कमेंट्स में बताइए कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। तो आप जैसे ही ऐसे लगता है कि नहीं ये तो कोई अलग चीज़ आ गई है, खाने वाली चीज़ नहीं है, तो हम क्या करते हैं, या तो उसको स्पिट करके निकाल देते हैं, या फिर हम क्या करते हैं कि टंग जो है हमारी जो जीभ है इसके मूवमेंट लेकर के आते हैं और वो जो अलग सी चीज़ है उसे घुमाकर रोल करके इधर उधर लेकर के और बाहर तक ले आते हैं और फिर उसको फेंक देते हैं। ऐसा ही करते हैं। दूसरा, ये जो मेरे पास कैपेबिलिटी आई है, जो मैंने उसको रोल करके उसको फाइंड आउट करा ये है कहाँ पर है, अपने चीक की तरफ राइट लेफ्ट, फिर मैं लेकर के आया हूँ, ये मैंने इंस्टेंटली नहीं सीखी है एकदम से, इसके लिए सालों लगे हैं मुझे और आपको भी। तो ये जो बच्चे मुंह में रख करके बैठ रहे हैं, ये अपने जो इनका जो मुंह है उसकी एनाटमी को ये रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, टंग के मूवमेंट्स को कर रहे हैं, जगह कहाँ कहाँ पर है जहाँ खाना जा सकता है। तो ये एक नॉर्मल डेवलपमेंट का पार्ट है, इसको लेकर के आप पैनिक मत होइए। टाइम के साथ धीरे धीरे उसे टीच कीजिए, सिखाइए, कम मात्रा का दीजिए, वो उसके बाद में उसको लेने लग जाएगा। तो it is a part of development, इसमें आपको पैनिक होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है।
अब बात करते हैं कि ये चबाते क्यों नहीं है। देखिए, जैसे सो मोह इन्होंने लिखा है कि इनका दो साल का बच्चा है, very hard for us to feed him the totally not ready to eat any under mashed food, need to mash well to feed him. बहुत अच्छे से मैश करोगे तभी चबाएगा, नहीं तो नहीं लेता है। दीपिका जी ने लिखा है my baby is twenty months now, I am facing the same issue with my baby, don't know how to overcome. Sonali Mathur ji का आया my daughter is nineteen months, she doesn't chew food properly. इनकी भी बच्चे के साथ यही दिक्कत है, उसे भी प्यूरी फॉर्म में देंगे तभी वो खाएगी। और नेहा जी ने बहुत अच्छा लिखा है, इनका ये लिखना है कि इनकी जो बच्चा है इनका दो साल तीन महीने का है, वो भी चबाता नहीं है। इनको लग रहा है कि इनसे मिस्टेक हो गई है कि इन्होंने प्यूरी फॉर्म में खाना दिया। I guess it was my mistake to start weaning process with puree form purees. Neha ji, जब भी हम कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग चालू करते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग हम हमेशा प्यूरीज के साथ ही चालू करनी चाहिए। वहाँ पर जो बेस्ट जो उसका फूड जो स्टार्टर्स होते हैं वो प्यूरीज ही होते हैं। आप जब च्यूइंग का वाला जो प्रोसेस है वो आप कब बच्चे से एक्सपेक्ट करते हैं? जैसे बच्चा अपने शुरुआत में अपनी गर्दन को होल्ड कर रहा है, फिर धीरे धीरे रोल हो रहा है, फिर उसके बाद में अपनी बैक को, ट्रंक को, इन सब चीज़ों को, ये एक नॉर्मल डेवलपमेंट है, माइलस्टोन है। इस तरीके से क्राउल करता है, फिर खड़ा होता है, पहले सपोर्ट से खड़ा होता है, फिर विदाउट सपोर्ट के खड़ा हो रहा है। ये सब स्टेप वाइज स्टेप वाइज धीरे धीरे चल रहा है। आप किसी भी चीज़ में बहुत तेज़ी से नहीं कर सकते। इसी तरह से चबाना जो है that is also a part of development, आपको उसके लिए समझना पड़ेगा। इलेवन मंथ आते आते हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हाँ अब बच्चे के अंदर च्यूइंग मूवमेंट आने चाहिए। तो इसीलिए मेरे अपने पिछले जो वीडियोज हैं वहाँ भी मैंने आप लोगों से ये चीज़ शेयर करी है कि आपके जो खाने की जो कंसिस्टेंसी है उसे आप धीरे धीरे थिक करते जाइए। सिक्स टू एट मंथ या नाइन मंथ तक आपको वेल मैश्ड होना चाहिए, अच्छा प्यूरी फॉर्म में होना चाहिए, लेकिन उसके बाद अब वो बिल्कुल थिक होना चाहिए, जिससे कि बच्चे को अब उसे चबाने के लिए या उसका ये जो जॉ मूवमेंट है उसमें जोर आए। अभी भी यदि आप उसे वही कंसिस्टेंसी का खाना देते रहेंगे जो उसे अभी आपने सिक्स मंथ से स्टार्ट किया था, तो फिर वो नहीं सीख पाएगा, वो डिले हो जाएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ याद रखिएगा कि जैसे जैसे बच्चे की एज एडवांस हो रही है, आपका खाने की जो कंसिस्टेंसी है उसे गाढ़ा करते जाइए। पहले आपने उसको प्यूरी फॉर्म में लिया है, फिर आपने मैश्ड लिया है, चॉप्ड लिया है, फिर जैसे हम लोग खाना खाते हैं उस तरीके से। एक बात और ध्यान में रखिएगा कि ये जो हमारे सामने वाले दांत हैं ये बच्चे के पहले आते हैं, इससे बाइट तो कर सकता है, लेकिन जो चबाने वाले जो हमारे मोलर्स हैं, ये मोलर्स जो फर्स्ट मोलर्स हैं ये आएंगे बारह से अट्ठारह महीने के बीच, between twelve to eighteen months, and second molar आते हैं दो से ढाई साल के बीच, जो चबाने वाले दांत हैं। तो आप थोड़ा सा इस चीज़ को भी ध्यान रख सकते हैं कि ये डिले थोड़ा लेट हो रहा है, तो वहाँ पर हम अच्छे से एक्सपेक्ट करेंगे बच्चा बहुत अच्छे से कब चबाना सीखेगा, क्योंकि दांत अभी वो फर्स्ट मोलर आएंगे बारह से अट्ठारह महीने में और सेकंड आएंगे दो से ढाई साल के बीच। एक बात बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ये बच्चे का जो खाना खाने का जो पार्ट है, चबाने वाला जो है, यहाँ पर दो चीज़ें वर्क करती हैं, एक सेंसरी पार्ट और एक मोटर पार्ट। आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी।
मैं आपके सामने सपोज कीजिए एक ऐसा सडनली आप बैठे हैं, मैं एक ऐसा खाना आपके साथ रख दूं, एक फूड आइटम जो आपने कभी देखा ही नहीं है, बना करके लाते हैं, बहुत अजीब सी एक प्लेट में लाके आपके सामने रख देते हैं, आपने कभी उसको स्मेल नहीं किया है, कभी देखा नहीं है, आप एकदम हट जाएंगे उससे। क्यों? क्योंकि आपके साथ सेंसिटिविटी है उसके साथ में। पहले या तो उसे लेंगे, स्मेल करेंगे, उसको देखेंगे, फिर उसके बाद शायद उसे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं भी करेंगे। तो ऐसे ही बच्चे के साथ होता है। आप लोग उसका सेंसरी पार्ट समझिए। कोई भी खाना जब आप उसे दे रहे हैं तो उसके साथ टी एफ एल टच कराइए, फील कराइए, प्ले कराइए। टच, फील, प्ले। पहले उसे उससे फैमिलियर होने दीजिए उस खाने से, ऐसा नहीं कि बस लाए और ये ले। तो ये जो पार्ट है इसमें आपको समझना पड़ेगा कि उसे एक दो दिन मैंने एप्पल देना है, मैंने पियर देनी है, नाशपाती देनी है, तो पहले उसे एक दो दिन उसके साथ इन्वॉल्व होने दीजिए, उसे देखने दीजिए कि हाँ ये चीज़ ऐसी है और ये कुछ खाने के लिए है। हो सके तो उसके सामने खुद काट करके खाएं एक दो दिन, तब उसे लगेगा कि हाँ ये तो कुछ फूड आइटम है, खाने का है, तो उसकी एक्सेप्टेंस बढ़ जाएगी। दूसरा पार्ट आता है मोटर पार्ट, जो हम बात कर रहे हैं चबाने वाला motor part. Motor part develop करने के लिए आप क्या करें, बच्चे के साथ बैठ करके, जो बच्चे चबा नहीं रहे हैं इनके साथ बैठ करके कुछ सिली फेसेस बनाइए। आपने मुंह फुलाए बैलूनिंग की तरह से, ये करा आपने, मूवमेंट कर रहे हैं आप, कोई स्ट्रॉ से पानी जैसे या जूस जैसे पीते हैं, इस तरह के। तो हमारा उद्देश्य ये कि बच्चे की इस पार्ट की हमें एक्सरसाइज करानी है। कुछ बच्चे जो जिन्होंने टीथर यूज किया होता है या टॉयज़ यूज किए होते हैं, आपने देखा होगा वो चबा रहे होते हैं, उनके च्यूइंग मूवमेंट्स आ जाते हैं। एक और मैं टिप यहाँ पर आपको देना चाहूँगा, यदि आप बच्चे को खाना खिलाने से पहले आप अपने अंगुली से या बेबी टूथब्रश जो है उससे आप करवा देंगे टूथब्रश, तो फिर उसमें भी उसका च्यूइंग पार्ट आने के चांसेज बढ़ जाते हैं, वो अच्छे से चबाना सीख जाता है। डिफरेंट टेक्सचर्ड फूड्स, अलग अलग तरह के, हो सकता है बच्चा इस टेक्सचर का फूड एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, लेकिन दूसरा जो टेक्सचर है उसका फूड के अंदर उसके च्यूइंग मूवमेंट आ जाएंगे। ये भी आप पार्ट इसके अंदर प्ले कर सकते हैं। कई बार जो बड़े फूड, जैसे आपने कैरेट ले लिया, अच्छे से उसको बड़ा जो लेकर के और फिर आप बच्चे को उसकी कोई सर्विंग है उसमें डिप करके आप उसे दीजिए, वो उससे उसे सीखेगा। हमेशा याद रखिए बच्चे के सामने रहना खिलाते समय, चोकिंग का ध्यान रखना है कि चोकिंग नहीं हो जाए, कहीं उसने कट कर लिया है, तो ऐसी स्थिति में आपका वहाँ पर प्रेजेंट रहना बहुत ज़रूरी है। और एक बात मैं आपको बता दूं, यदि आपको बहुत प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने पास में डॉक्टर से भी मिल सकते हैं। तो ये हमेशा ध्यान रखिए कि एक डॉक्टर अपनी बेस्ट एडवाइस जब पेशेंट या बच्चा जब सामने रहता है तब दी जा सकती है, तो ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान रखनी चाहिए। इसके बाद एक सवाल मेरे से और भी बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि बच्चे जो हैं वो ग्रीन पॉटी करते हैं, हरे रंग की, तो क्या करें? बहुत टेंशन में पेरेंट्स आते हैं कि ये जो ग्रीन पोटी है ये तो अचानक से कर रहा है। देखिए, ये टेंशन का कारण हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। कलर जो है वो टेंशन का कारण नहीं है, लेकिन मान लीजिए बच्चे को लूज मोशंस लग रहे हैं, अचानक वो दिन में बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो रहा है, इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो रहा है, ग्रीन कलर का स्टूल आ रहा है, तो यहाँ पर आपको बिकॉज ऑफ, क्योंकि वो वाटर लॉस हो रहा है बहुत ज़्यादा, इलेक्ट्रोलाइट्स का लॉस हो रहा है, तो आपको उस समय ध्यान रखना है, ओ आर एस का घोल पिलाना है बच्चे को। लेकिन ग्रीन कलर जो है वो ये जो छोटे बच्चे हैं जो आपके पास में एक साल से नीचे हैं या इवन टॉडलर्स में भी कई बार फूड आइटम से भी रिलेटेड हो सकता है। आपने ग्रीन वेजिटेबल्स बहुत दे रखी हैं या कुछ ऐसा ग्रीन कलर का दिया है, उससे भी आ जाता है। तो ऐसा कलर को लेकर के छोटे बच्चे के अंदर आप टेंशन नहीं करें, लेकिन अपने डॉक्टर के पास जाकर एक बार दिखा जरूर लें। तो यहाँ पर ऐसी कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो दोस्तों, आज का जो ये वीडियो रहा, मैंने आपसे बात करी बच्चे के ग्रीन पॉटी से रिलेटेड, बच्चे के दांत निकलने की कौन सी दवाई है, कौन सी बेस्ट दवाई आ सकती है दांत निकलने की, और बच्चा मुंह में खाना रख के बैठ गया, बच्चा चबा नहीं रहा है तो क्या करना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि शायद आपको इस वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। जो थोड़े मैंने टिप्स आपको बताए हैं, ये टिप्स आप यूज कर सकते हैं बच्चे के साथ। और प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या इससे आपको फ़ायदा मिला कि नहीं मिला। तो टेंशन नहीं करें, पैनिक नहीं होएं, और वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.